बता दें कि आज धर्मशाला में जो है जो हिमाचल प्रदेश विधानसभा का शीतकालीन जो परिसर यहाँ बना विधानसभा का, वहां पर आज खालिस्तान समर्थकों के जो है वो झंडे वहां लगाए गए थे और दीवारों पर स्लोगन लिखे गए थे। उसके बाद से माहौल जो है काफी तनावपूर्ण कहा जा सकता है। काफी हलचल जो है यहाँ पर देखी जा सकती है। और पुलिस की ओर से अगर अभी इस मामले में अपडेट बताएं तो पुलिस की ओर से S I T का गठन किया गया है और डी I जी की अध्यक्षता में एक S I T बनाई गई है और पुलिस तमाम मामले की जो है वो जांच में जुटी हुई है ताकि जो अपराधी हैं जिन्होंने इस तरह की हरकत की है उन्हें जल्द से जल्द पकड़ा जा सके।
ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਪੁਲਿਸ ਅਪਰਾਧੀਆਂ ਦੀ ਭਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁਟੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਵਿਪਨ, ਕੋਈ ਕਲੂਜ਼ ਮਿਲ ਸਕੇ ਨੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰਾ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਆਲੇ ਦਾਲੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਥਾਂ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੋਂ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕੈਮਰਾ ਦੀ ਫੁਟੇਜ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਕਲੂ ਮਿਲ ਸਕੇ, ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਕਦਮ ਵੱਧ ਸਕੇ।
जी बिल्कुल, जो धर्मशाला विधानसभा परिसर है उसके बाहर जो मुख्य गेट है उस पर तो किसी प्रकार का सी सी टी वी कैमरा नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि जो शहर के अन्य चौराहे हैं उन उन चौराहों से जो सी सी टी वी फुटेज police द्वारा इकट्ठी की जा रही है और उसे खंगाला जाएगा, उसको पूरी तरह से बारीकी से चेक किया जाएगा कि कोई मूवमेंट उस दौरान रात के समय में ऐसी तो नहीं हुई है या कोई उसमें दिखाई देता है, उस पर पुलिस जो है अभी फोकस किए हुए है। और एस पी कांगड़ा डॉक्टर खुशहाल शर्मा का ये कहना है कि पुलिस तत्परता तत्परता के साथ इस मामले की जांच में जुटी हुई है और जल्द कुछ न कुछ नतीजे जो है पुलिस इस मामले में जो है जल्द हासिल करेगी और अपराधियों की धरपकड़ के लिए पुलिस की ओर से तमाम जो कार्रवाई में तेजी है वो लाई गई है।
ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਵਿਪਨ ਇਸ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਲਈ।